नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। नागरिकता संशोधन अधिनियम पास हुए तकरीबन तीन महीने हो गए। देश भर में विरोध प्रदर्शन हुए, कई लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी। विरोध ये कह के हुआ कि यह संविधान के खिलाफ है, उसकी आत्मा पर हमला करता है, एक ऐसा कानून है जो धर्म के आधार पर नागरिकता की बात करता है। तीन महीने हो जाने के बावजूद भी कानून में आखिरकार ऐसी क्या खामियां हैं कि अभी तक इसके रूल्स नहीं बन पाए, यह लागू नहीं हो पाया। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं SCROLL के पत्रकार शोएब दानियाल। तो आखिरकार क्या कारण था, क्या दिक्कतें हैं कि तीन महीने हो जाने के बावजूद भी कानून में कैसी विरोधाभास है कि अभी तक इसका कानून नहीं बन पाया?
CAA क्यों लागू नहीं हुआ है, ये इसका सबसे मूल कारण है कि जो CAA एक्ट बना तो है रेफ्यूजियों के लिए, मगर एक्चुअली रेफ्यूजियों की कोई मदद नहीं करेगा, बहुत कम मदद करेगा। इसके पांच कारण हैं, पांच मूल कारण हैं। सबसे पहले सबसे महत्वपूर्ण कारण ये है कि जो बांग्लादेश से पश्चिम बंगाल या असम आए हैं उनको ऑलरेडी नागरिकता मिल गई है, इनफॉर्मल वे से मिली है। ये आप अगर इंटेलिजेंस ब्यूरो, इंटेलिजेंस ब्यूरो खुद कह रही है जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी की रिपोर्ट में जो CAA पर बना है कि उनको ऑलरेडी इनफॉर्मल मीन से voter ID card, ration card वगैरह मिल गया, तो उनको CAA की कोई ज़रूरत नहीं है। दूसरा, CAA कहता है कि ये आपको प्रूफ करना पड़ेगा कि आप, आप रिलीजियस पर्सिक्यूशन की वजह से बांग्लादेश से हिंदुस्तान आए, मतलब आपका, आपका धार्मिक प्रताड़ना हुआ है। अब जिसका धार्मिक प्रताड़ना हुआ है वो भाग के आया है, वो कैसे प्रूव करेगा कि उसको धार्मिक प्रताड़ना हुआ है? क्योंकि देखिए बांग्लादेश या पाकिस्तान या अफगानिस्तान को हिंदुस्तान की कोई मदद नहीं करेगा इसमें। वो लोग तो इससे बहुत गुस्सा है कि हिंदुस्तान ने ऐसा कानून बनाया है। ये एक है। दूसरा, आपको CAA के तहत प्रूफ करना पड़ेगा कि आपका रिलीजन क्या है, आप हिंदुस्तान में कब एंट्री किए थे, क्योंकि CAA में कट ऑफ है दिसंबर थर्टी फर्स्ट दो हज़ार चौदह, और आपका कंट्री ऑफ ओरिजिन क्या है, कि आप बांग्लादेश से आए हैं कि अफगानिस्तान से आए कि पाकिस्तान से, श्रीलंका से आए कि तो आपके लिए CAA लागू नहीं है, ठीक है, तो आपको ये प्रूव करना पड़ेगा। अब ये भी एक बहुत बड़ा पैराडॉक्स है कि जो आदमी भाग कर आया है, जिस, जिस, जो, जो, जो कानून उसके लिए बना है जिसकी कोई भी दस्तावेज नहीं है, वो कैसे प्रूव करेगा कि इसके पास ये नहीं है।
हम्म, बिल्कुल।
चौथा, आप अगर जेपीसी पढ़िएगा तो इंटेलिजेंस ब्यूरो ने कहा है कि जब शरणार्थी हिंदुस्तान में एंट्री कर रहे हैं तो उनको तब उस वक्त डिक्लेयर करना पड़ेगा कि वो लोग धार्मिक प्रताड़ना की वजह से हिंदुस्तान में आ रहे हैं। अब ये तो ऑलमोस्ट किसी ने नहीं किया है, तो ये लोग के ऊपर लागू नहीं होगा। पांचवा, और ये भी बहुत ही महत्व, महत्वपूर्ण पॉइंट है, इसको थोड़ा तवज्जो से सुनिएगा। बीजेपी ने बहुत बार दावा किया है कि सी CAA से एनआर, जो हिंदू NRC के जो झांसे में आए हैं आसाम में, उनसे वो बच सकेंगे।
मगर ये भी बड़ा एक मतलब विचित्र बात है क्योंकि जब उन्होंने NRC में अप्लाई किया था, जो हिंदू बंगाली ने NRC में अप्लाई किया था, उन्होंने ये दावा किया था कि हम हिंदुस्तानी हैं, मगर CAA के तहत उनको ये दावा करना पड़ेगा कि वो अफगानी है या पाकिस्तानी या बांग्लादेशी है। अब ये कॉन्ट्रडिक्शन कैसे मैनेज होगा, बीजेपी ने कभी कहा नहीं है। और मैं मैंने दो साल पहले कहा कि मैं हिंदुस्तानी हूँ, अब मैं दो साल बाद कह रहा हूँ कि नहीं नहीं मैं तो एक्चुअली ढाका से हूँ। अब ये कैसे मैनेज होगा ये किसी ने बताया नहीं है। तो ये एक कारण हो सकता है क्योंकि अगर बीजेपी CAA लागू कर दे और तब पता चले कि कोई आया ही नहीं, ठीक है, क्योंकि आईबी ने खुद जेपीसी में कहा है कि तीस हज़ार लोग, जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी पार्लियामेंट की रिपोर्ट में बाकायदा वहाँ लिखा हुआ है कि तीस हज़ार लगभग लोगों को ये फ़ायदा होगा, उससे ज़्यादा नहीं होगा।
हम्म जॉइंट पार्लियामेंट कमेटी में हाँ। हम्म
और ये अगर हकीकत में हो गया, बीजेपी ने पूरे हिंदुस्तान को उलट पुलट कर दिया और फ़ायदा लगभग किसी का नहीं हुआ, तो ये एक बहुत बड़ा एक डर हो सकता है बीजेपी के मन में,
हम्म। यानी कि आप कह रहे हैं कि एक तो कानून जिसका विरोध किया गया कि संविधान के खिलाफ है, उसकी आत्मा पर हमला करता है, वो कानून ही अपने आप में इतनी उसमें खामियाँ हैं कि वो लागू ही नहीं हो पा रहा है। एक बहुत अच्छे आपने पॉइंट कहा, कानून में भी एक पॉइंट था धार्मिक प्रताड़ना, जो कानून में था नहीं लेकिन उनके पीछे वाले पिछले पेज पर था, अलग हिस्से में। अब लोग पूछ सकते हैं कि भाई कोई व्यक्ति कैसे साबित करेगा कि उसके साथ धार्मिक प्रताड़ना हुई है?
जब वो भाग के आया है वो।
हाँ, अगर कोई पाकिस्तान का व्यक्ति हो तो वो कैसे साबित करेगा कि उसके साथ धार्मिक प्रताड़ना हुई है? तो चलिए ये बातें तो हो गई। कितना मतलब अवधि कितनी होती है कि एक कानून बन जाना चाहिए, कितनी अवधि में लगभग?
तो यहाँ पर जब कानून पास हो जाए, जब कानून नोटिफाई हो जाए, उसके बाद से लागू करने में सरकार के पास छः महीनों का वक्त होता है, जिसमें से तीन महीने गुजर गए हैं, अब तीन महीने बाकी है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो देखिए MODI सरकार क्या करती है तीन महीनों में, अस्सी मौतें भी अभी भी नहीं हो चुकी।
और अस्सी मौतें भी हो चुकी हैं तब भी नहीं।
वही वही बात है कि मतलब हर चीज़ का एक गुड एंड बैड साइड होता है।
हाँ हाँ।
CAA का तो मुझे सिर्फ बैड ही बैड साइड दिख रहा है।
बैठ।
अगर वो सही में शरणार्थियों की मदद कर देता जो बांग्लादेश से आ रहे हैं, तो मैं चलता चलो एक अच्छा कुछ हो गया, मगर ये भी नहीं हो रहा है।
अब थोड़ा आगे चलते हैं। जो संसद में भाषण में AMIT SHAH कह रहे हैं NPR को लेकर के कि NPR में क्या होगा कि आपसे जानकारियां जबरन नहीं मांगी जाएगी, आप दीजिए बिना डॉक्यूमेंट के। ये भी कह ये वो ये भी कह रहे हैं कि डाउटफुल सिटीजन जैसी कोई चीज़ें नहीं लिखी जाएगी, डाउटफुल जैसी कोई बातें नहीं लिखी जाएगी। लेकिन वो फिर पलट के ये भी कह रहे हैं कि अगर आप जानकारियां नहीं देंगे तो आप पे फाइन लगा दिया जाएगा। ये घालम भेल गया है, समझ में नहीं आ रहा है।
एक मिनट AMIT SHAH को थोड़ा साइड हटा दीजिए।
हाँ।
सबसे पहले शुरू करते हैं हम 2003 में, साल 2003 में वाजपेयी सरकार ने 2003 में फिर से सिटीजनशिप एक्ट में एक संशोधन किया था।
बिल्कुल।
उस वक्त उन्होंने एक वहाँ पर फ्रेज डाला था इलीगल माइग्रेंट, मतलब घुसपैठिया।
हम्म हम्म
पहली मर्तबा ये ये वर्ड इलीगल माइग्रेंट यानी घुसपैठिया कानून में डाला गया।
हम्म
इसको लागू करने के लिए, जैसे हम लोग लागू करने के लिए रूल्स लगते हैं, लागू करने के लिए 2003 के सिटीजनशिप रूल्स बनाए गए थे। आप उसको जाके गौर से पढ़िएगा, उसमें सारी प्रक्रिया दी हुई है NRC कैसे बनेगा, NRC कैसे बनेगा, और वहाँ पर दिया हुआ है कि NRC बनने के लिए हमको पहले करना पड़ेगा एक डोर टू डोर सर्वे।
हम्म हम्म
और डोर टू डोर सर्वे का नाम है NPR, यानी ये सर्वे है डोर टू डोर, यानी NPR नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर, ठीक है।
ये सर्वे है डोर टू डोर। हाँ। हम्म।
ये कानून में लिखा हुआ है,
इसमें एक बड़ा दिलचस्प शब्द लिखा होता है, register for a resident not a citizen.
not a citizen.
Hmm.
तो एक ये ये मैं आपको एक फॉर्मूले से समझाता हूँ। NPR है पूर्व जो एन्यूमरेटर है, घूम घूम के सबका रेसिडेंट वाला एक कॉलम बनाएंगे, ठीक है।
बिल्कुल।
अब ये रूल्स में रूल्स को आपको संक्षेप में समझा देता हूँ।
हम्म।
एक बार रेसिडेंट का लिस्ट बन गया, ये हिंदुस्तान में जो रेसिडेंट है ये सिटीजन नहीं, नागरिक नहीं है, इसमें जो फॉरेनर भी छः महीने तक इंडिया में है उसका भी नाम आएगा।
हम्म। हम्म।
उसके बाद एक वेरिफिकेशन प्रोसेस होगा।
हम्म।
वेरिफिकेशन प्रोसेस में आपका जो लोकल बाबू है, लोकल जो दफ्तर में बैठता है बीडीओ वगैरह में, तहसील लेवल में निचले पद का अधिकारी, वो आइडेंटिफाई करेगा कि अजय या शोएब डाउटफुल है कि नहीं, ठीक है, मतलब उनमें कोई संदेह है कि नहीं कि ये हिंदुस्तानी नागरिक है कि नहीं।
निचले पद का अधिकारी, हाँ। हम्म।
तो आपके नाम के अराउंड एक बार एनपी NPR हो गया, उसके बाद नाम के बिसाइड डी लिखेगा।
लेकिन कैसे डी लिखेगा? AMIT SHAH तो कह रहे हैं कि डी लिख ही नहीं सकता है।
वही AMIT SHAH ने बड़ा एक पेचीदा, मैं आपको बताता हूँ AMIT SHAH ने क्या कहा, मैं आपको एक पूरा एक प्रक्रिया बता देता हूँ। AMIT SHAH ने आ, कैसे करके किया। यहाँ पर डी लिखेगा, इसको बोलते हैं वेरिफिकेशन। वेरिफिकेशन हो रहा है NPR के बाद, ठीक है। उसके बाद होगा क्लेम्स एंड ऑब्जेक्शन प्रोसेस, जिसमें आपको साबित करना पड़ेगा कि हाँ हाँ मैं हिंदुस्तानी नागरिक हूँ, ठीक है। जो आदमी पैदा हुआ यहाँ पर, जो पला बढ़ा यहाँ पर, जिसके बाप दादा यहाँ बड़े हुए हैं, उसको प्रूव करना पड़ेगा कि नहीं मैं यहीं पला बढ़ा, बिलीव। और किसको प्रूव करेगा? छोटे बाबू को, ठीक है। छोटे बाबू के लिए आप ड्राइविंग लाइसेंस के लिए पास जाते हैं, कुछ जाते हैं, कितना आपको झमेला झुलना पड़ता है ये तो आपको पता है, मुझे बताना नहीं पड़ेगा। सोचिए क्या बात आप आ गई, आपको प्रूव करना पड़ेगा उसको कि मैं हिंदुस्तानी हूँ कि नहीं, तब आप पर क्या आफत आपके सर पर टूटेगी या आप ही को पता होगा। जब बाबू को कन्विंस करिएगा आप, ठीक है, तब आप हिंदुस्तानी नागरिक करार दीजिएगा, तब आपका नाम NRC में चला जाएगा। जो बात गया वो तो मतलब NPR के बाद एक प्रोसेस होगा जिसमें लोगों को डाउटफुल करार दिया जाएगा। जो उस जो उस परीक्षा में पास हो गए उनका नाम NRC में चला गया, जो उस परीक्षा में फेल हो गए वो इलीगल माइग्रेंट बन गए, और उनको तब उस उन पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी क्योंकि उन्होंने एक जुर्म किया है। हालांकि वो पैदा हुए हिंदुस्तान में जो भी है, बट कानून तो अंधा है। अब आपने कानून ने एक बार ठप्पा डाल दिया कि भाई लीगल माइग्रेंट है तो हो गए। अब AMIT SHAH ने क्या किया? AMIT SHAH ने कहा कि NPR के दौरान किसी को डाउटफुल करार नहीं दिया जाएगा, ठीक है। ये बात एक तरीके से अर्ध सत्य है, अपने आप में बिल्कुल सही है, क्योंकि डाउटफुल करार दिया जाएगा NPR के बाद, दौरान नहीं।
बिल्कुल।
बस यही बात है। तो AMIT SHAH जी ने सही कहा कि NPR के दौरान किसी को तो, क्योंकि NPR क्या है, NPR door to door survey है। आपको जाके पूछा जाएगा अजय आपका नाम क्या है, आपके पिताजी का नाम क्या है, आपके माताजी का नाम क्या है, आपके ज, आपका जन्म स्थान क्या है, ये सब पूछा जाएगा। उस वक्त तो कोई डाउटफुल नहीं, जब दफ्तर में जाएगा ये सब इन्फॉर्मेशन तब डाउटफुल किया जाएगा वेरिफिकेशन प्रोसेस में। तो AMIT SHAH जी को जाके पूछना पड़ेगा, AMIT SHAH जी क्या वेरिफिकेशन प्रोसेस में लोगों को डाउटफुल करा दिया जाएगा? तब उन, उनको तब उनको कहना पड़ेगा हाँ।
नहीं, फिर भी तो एक मोटा मोटी जो समझ बनती है आम आदमी की संसद के भाषा सुन के, AMIT SHAH कह रहे हैं कि NRC लागू नहीं होगा, AMIT SHAH कह रहे हैं कि NPR होगा तो उसमें हम डाउटफुल वोटर जैसी कोई चीज़ें नहीं लिखेंगे, तब तो AMIT SHAH ठीक ही कह रहे हैं, आप लोग विरोध क्यों कह रहे हैं? इसका क्या जवाब है?
क्योंकि देखिए एन पहले तो सबसे पहले AMIT SHAH जी ने कभी ये नहीं कहा कि NRC कभी लागू नहीं होगा।
हम्म।
अब अमित पहले AMIT SHAH सीना ठोक कर कहते थे दिसंबर में कि NRC आएगा। अब अब उनका लाइन है बीजेपी का लाइन है कि NRC के बारे में अभी कुछ सोच विचार नहीं हो रही।
हम्म।
ठीक है एक तो ये है। दूसरा पॉइंट है NRC कानून है।
अच्छा।
AMIT SHAH कुछ कहे या ना कहे MODI जी कुछ कहे या ना कहे साक्षात भगवान को जाकर कहे या ना कहे जब तक कानून में ये शब्द दर्ज है ये हिंदुस्तानी कानून है 2000 रूल्स में आप देख सकते हैं NRC का ज़िक्र है NPR का ज़िक्र है।
हम्म हम्म।
ये दूसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट आप अगर इसी कानून के तहत देखिएगा NPR NPR से MODI सरकार अभी मुकर नहीं रही है NPR करा रही है कह रही सीना ठोक के हम NPR करेंगे। आप अगर ये रूल्स पढ़ के देखिएगा NPR का एक और सिर्फ़ एक ही मकसद है वो NRC कराना। उसको और कोई यूज़ ही नहीं है क्योंकि और सब जो है अब हिंदुस्तान तो सत्तर साल सत्तर साल के मतलब ब्रिटिश राज से भी चल रहा है सब ठीक चल रहा था NPR के बिना। आपका राशन आ रहा था ये आ रहा था वो सब हो रहा था। तो ये एक तरीके से ये गलत बात है कि MODI जी कह रहे हैं कि बेनिफिट्स के लिए किया जा रहा है। नहीं आप अगर कानून पढ़ के देखिएगा बेनिफिट्स का कोई ज़िक्र नहीं है। NPR सिर्फ़ एक और एक मतलब मैं बार बार मरते दम तक ये कहूँगा NPR is only first step to NRC. NRC का पहला कदम है NRC के लिए डेटा गैदरिंग का एक ज़रिया है टूल है बस और उसका कोई कानून में और कोई यूज़ ही नहीं।
टूल है, तरीका है, हाँ। अगर मैं मोटे तरीके से कहूँ तो CAA, NPR, NRC की एक सीढ़ी है जिसके बारे में खूब हो हल्ला हो रहा है कि नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, हम लोग नहीं कह रहे हैं, लेकिन कानून में जो दर्ज है वहां पे सब कुछ वैसा का वैसा दर्ज है, उसमें कोई फेरबदल नहीं किया जा रहा है।
वैसा ही है। पहले एन, कोई फेरबदल NPR किया जाएगा वेरिफिकेशन किया जाएगा क्लेम्स एंड ऑब्जेक्शंस होगा उसके बाद NRC क्रिएट होगा।
और मतलब CAA का कानून आ ही गया है, NPR का 2003 से आप कह ही रहे हैं, और NRC के बारे में बात हो ही चुकी है, NPR के सेंसस के बाद की बात सारी चीज़ें हो चुकी हैं।
बस यही है मतलब ये कानून में लिखा गया। हाँ हो चुकी है।
तो अब आप मुझे बताइए कि जो विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं, ये विरोध प्रदर्शन को लेकर के बार बार AMIT SHAH कह देते हैं कि हमने सब कुछ हटा दिया, आप जो मांग कह रहे हैं, तो आखिरकार क्या ये करें कि हम कहें कि नहीं ये सरकार गंभीरता से सोच रही है इन विरोध प्रदर्शनों के बारे में?
बहुत अच्छा सवाल। मेरे मेरे नज़रिए में दो चीज़ें करनी चाहिए सरकार को, जिससे जो आंदोलन कर रहे हैं उनका मन थोड़ा सा शांत हो जाए, उनको थोड़ा सा अश्योरेंस मिले। सबसे पहले 2003 रूल्स को आप हटा दीजिए, ठीक है।
हम्म।
आप कह रहे हैं कि आप NRC के बारे में कोई सोच विचार नहीं हुआ है, तो ये आप बात जो ज़ुबानी है उसको आप कानूनी भी कर दीजिए, ठीक है, तब आप मान लेंगे आपकी बात। अगर आप सही में ये बात मानते कि NRC नहीं होगा तो NRC का कानून लेके क्या करेंगे हम लोग, अचार डालेंगे, हटा दीजिए NRC का कानून, तब बहुत मतलब लोगों को आश्वासन आ जाएगा। दूसरी बात है, AMIT SHAH जी ने बहुत मर्तबा कहा है कि CAA से NRC का फ़िल्टर बन जाएगा और सिर्फ मुसलमानों पर NRC लागू होगा। ये बहुत बार कहा है उन्होंने, ठीक है। मैं AMIT SHAH जी की बात मान लेता हूँ। इसलिए हम लोग को CAA के लिए थोड़ा सा CAA हटाना नहीं चाहिए, क्योंकि मुझे, मैं अपनी ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि शरणार्थियों को जगह मिलनी चाहिए हिंदुस्तान में। हमारा जो पॉलिटिकल कल्चर है उसमें शरणार्थी के लिए हर वक्त जगह रह रही है और रहेगी और आगे भी रहेगी, मतलब हर वक्त ये हम लोग का कल्चर है। मगर हम लोग को ये करना चाहिए कि उसको नॉन कम्युनल बना देना चाहिए, ठीक है, हाँ, वसुधैव कुटुंब बनाना चाहिए।
बिल्कुल, वसुधैव कुटुंबकम, हम्म,
आप वो, ये जो छः मज़हब है उनका नाम हटा दीजिए और रिलीजियस प्रोसिक्यूशन कर लीजिए वहाँ पर, धार्मिक प्रताड़ना के बेसिस पर आप ज़रूर लोगों, मतलब हम लोग का तो ये फ़र्ज़ बनता है कि अगर श्रीलंका या पाकिस्तान या बांग्लादेश या बर्मा में लोगों पर प्रताड़ना हो रही तो हिंदुस्तान में ही वो शरण लेंगे और कहाँ लेंगे वो। तो ये मतलब इसमें तो कोई दो राय नहीं कि CAA कभी भी मेरे, मेरे हिसाब से CAA जानी नहीं चाहिए, मगर उसको सेक्युलर बना दीजिए। दो चीज़ें हैं इन सम, NRC का रूल्स हटा दीजिए, NRC का कोई फ़ायदा नहीं, कोई पॉजिटिव ही नहीं है, ठीक है, वो सिर्फ गलत ही करेगा। CAA का एक पॉजिटिव हो सकता है अगर आप ठीक से CAA करें, जो नॉन कम्युनल, चालबाजी नहीं करें, ठीक है।
जो नॉन कम्युनल हो।
ऐसा नहीं कि एक चीज़ मतलब लुकिंग लंदन टॉकिंग टोक्यो वाली बात कर रहे हैं आप, ठीक है। आप करिए कि CAA को नॉन कम्युनल बनाइए, जो धार्मिक प्रताड़ना के लोग जो सही में जिससे झुलस रहे हैं उनको हेल्प करने के लिए करें, ना कि ये छः धर्मों के नाम वहाँ डालें जो completely communal and non constitutional act है।
शुक्रिया हमसे इस पर बहुत ही सरल अंदाज में बातचीत करने के लिए। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।